Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए Burger King IPO की लिस्टिंग हर कोई इंतज़ार कर रहा था। सबसे पहले इंतज़ार होता है कब IPO आएगा, कब आएगा। फिर इंतज़ार होता है कि मुझे मिला या नहीं मिला, अप्लाई तो आपने कर दिया, मिला या नहीं मिला वो आपको पता है। अगर आपको IPO मिला है तो कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं, क्योंकि ये जो आपके कमेंट्स हैं ना, हमें अगले IPO के लिए तैयार करते हैं कि हाँ कैसा फीडबैक रहा। लेकिन आ, मिलने के अलावा एक इशू और लोग फेस करते हैं, वो है रिफंड से रिलेटेड। तो मैं आपको पहले यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये बता दूं, क्या आपको अपना रिफंड अगर आपको IPO नहीं मिला तो आ चुका है, क्या नहीं आया है? क्योंकि पिछले कुछ टाइम में हमने इस तरीके से रिव्यू जब लिए ना लोगों से कमेंट के थ्रू, तो लोग को, को कई लोगों को रिफंड नहीं आता, क्योंकि रिफंड आपका आ जाना चाहिए। जैसे ही अगर आपको IPO नहीं मिला, आपको अलॉटमेंट स्टेटस आप अपना चेक कीजिए। अलॉटमेंट स्टेटस चेक करने के लिए हम ऑलरेडी एडवांस में 9 दिसंबर को या उससे पहले आपको बता दिया था कि कहाँ पे अलॉटमेंट स्टेटस चेक करना है, तो वहाँ पे आपने चेक जरूर कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो फिर से चेक कर सकते हो आप रजिस्ट्रार की वेबसाइट पर। लेकिन अगर आपको IPO नहीं मिला, मिला तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं मिला तो आप अपना रिफंड जरूर चेक कर ले कि रिफंड आपको आया या नहीं आया। नेट बैंकिंग वाले लोग आराम से उनका रिफंड आ जाता है, लेकिन यूपीआई वाले लोग कई बार उन्होंने प्रॉब्लम फेस की है। तो हम फिर से जानना चाहते हैं आपके कमेंट्स के थ्रू कि क्या वो प्रॉब्लम अभी भी एग्जिस्ट करती है। और बर्गर किंग का IPO की लिस्टिंग, लेकिन भैया ये जो GMP है ना, ग्रे मार्केट प्रीमियम, इसको देख के बड़ा धमाका होने वाला है। पिछहत्तर परसेंट का प्रॉफिट होने वाला है, मान को चलिए साठ रुपए का शेयर, उसके ऊपर पिछहत्तर परसेंट का प्रॉफिट, मतलब आपको हो गया यार तो ये तो बहुत ही खतरनाक प्रॉफिट हो रहा है। फिर पैसों की बारिश होने वाली है भाई। फिर फिर से मेरा मतलब है, इससे पहले आपने देखा कि सारे IPO ने पैसों की बारिश कर दी। अभी रिसेंट IPO देखिए, मझगन डॉक का IPO था, भाई क्या लिस्टिंग हुई, ऐसी लिस्टिंग होती है कहीं? देखिए 145 का शेयर और ऐसा बिल्कुल धमाकेदार रिस्पॉन्स मिला लोगों का, 157 टाइम सब्सक्राइब हुआ। भाई 157 टाइम सब्सक्राइब हुआ तो लिस्टिंग इतनी धमाकेदार लिस्टिंग, आप कहोगे वाह मजा आ गया लिस्टिंग को देख के मझगन डॉक में। मझगन डॉक ही नहीं, मगर और डिटेल आपको दिखाऊं तो और आप फैन होने वाले हो। और सारे आईपीओ को देखिए तसल्ली से। मझगन डॉक के टाइम पे, उससे पहले हमारे पास कैम्स का आया था, उसने जबरदस्त धमाकेदार लिस्टिंग दी थी। हमारे पास कैमकॉन स्पेशलिटी केमिकल डबल कर दिया था पैसा, और राउट मोबाइल तो अब तक भागे जा रहा, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। और ये पहुंच गया है 1127 पे, और 1127 पे आया किस टाइम पे था जरा देखिए, 350 का रेट और 1127 कितना गुना हो गया, तीन इंटू तीन करोगे तब भी नौ होता है, और पचास और जोड़ लो तब भी आप कहोगे वन जीरो फाइव जीरो होता है। लेकिन कितना गुना, तीन गुना हो चुका है आपका पैसा अब तक। और लिस्ट की डेट देख लीजिए कब, ये सितंबर में आया था, और अभी देखिए मान के चलिए कि सितंबर से अक्टूबर, अक्टूबर से नवंबर, नवंबर से दिसंबर, मात्र तीन महीने पैसा तीन गुना। सोचिए डबल तो तभी हो गया था जब लिस्टिंग वाली बात आई थी। और यही नहीं, हैप्पीएस्ट माइंड के IPO को देखिए, मतलब उससे पहले आपने आईआरसीटीसी का IPO देखा होगा, रोजरी बायोटेक का IPO देखा होगा, तो इन्होंने लिस्टिंग में बहुत ही भयंकर तूफान मचाया था। बट अब मैं बर्गर किंग की बात करता हूँ, बाकी तो सब पास्ट हो गया। अब पास्ट हो गया तो करंट स्टेट में लिस्टिंग की बात करते हैं। लिस्टिंग की बात जब बर्गर किंग की कर रहे हो तो बर्गर किंग ने अगर आप इसके प्रॉफिटेबिलिटी को देखोगे तो आपने देखा होगा भैया हर बार इसने लॉस ही देखा है, लेकिन उसके बावजूद लोगों का इतना जबरदस्त रेस्पॉन्स इसको मिला।
एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे देखिए, जब भी आप IPO में अप्लाई नहीं करते या अगर आपको IPO नहीं मिला है तो सबसे पहले मैं उन लोगों के लिए ये बात, ये पॉइंट कहना चाहता हूँ जिनको IPO नहीं मिला है, क्योंकि मुझे पता है कि मेजोरिटी को नहीं मिला है, माइनॉरिटी को मिला है, मेजोरिटी को नहीं मिला है। और वो जो मेजोरिटी को नहीं मिला है ना, वो उम्मीद छोड़ देते हैं। अगले IPO आने से पहले वो क्या करते हैं, उम्मीद छोड़ देते हैं। तो वो उनके लिए मेरा एक मैसेज है भाई, IPO में जब भी आप अप्लाई करते हो ना, IPO में आपने अप्लाई कर दिया तो सबसे पहले आपको नहीं मिला तो आपको यहाँ पे परेशान होने की जरूरत नहीं है। Do not attached emotionally to an IPO factor. कभी भी ये मत सोचो यार मेरी किस्मत में था ही नहीं, मुझे नहीं मिला, ये कभी नहीं सोचना है। और इमोशनली अटैच होने की कोई भी जरूरत नहीं है। नहीं मिला तो नहीं मिला, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला IPO फिर एक लॉट अप्लाई कर, IPO अप्लाई करने के टाइम आपको ज़्यादा सोचना ही नहीं है। जैसे IPO निकल रहा है ना तो लास्ट डेट ऑलरेडी आप अगर हमसे जुड़े हुए हो, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हो, तो आपको पता ही है कि हम लास्ट डेट पे दो बजे एक बजे के आसपास आपको अपडेट जरूर कर देते हैं, भैया हो चुका है, आठ दस गुना सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले आप लोगों के लिए ये मैसेज है, नहीं मिला तो इमोशनली अटैच होने की तो जरूरत है ही नहीं। अगला अप्लाई, ये नहीं कि नहीं यार मुझे नहीं मिला, मैंने दस अप्लाई कर दिया मुझे नहीं मिला। मैंने खुद यहाँ पे देखे हैं लोग जो हमें तो कमेंट के थ्रू पता ही लग जाता है कि उन्होंने पिछले चार में नहीं किया, पाँच में नहीं किया, छः में नहीं किया और उन्होंने सातवें में कर दिया। बस दो दो मिनट अप्लाई करने में लगते हैं। इमोशनली जब आप अटैचमेंट दूर रहोगे तो आपको कुछ नहीं लगेगा टाइम तो। लेकिन जब उनको पाँचवें छठे में मिल गया, सातवें आठवें में मिल गया, तो सीधे सीधे पैसा डबल हो जाता है, आपको पता ही है। क्योंकि आप क्यों चल रहे हो, आप किस तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हो IPO में, बिल्कुल जीरो तभी इन्वेस्ट कर रहे हो जब ओवर सब्सक्रिप्शन हो रहा है, आपको सब कुछ पता है तब आप इन्वेस्ट कर रहे हो। अदरवाइज तो आप ऐसा तो है नहीं कि फर्स्ट टाइम फर्स्ट डे ही इन्वेस्ट कर रहे हो। इसीलिए सबसे श्योर शॉर्ट तरीका जो मैं आपको बताता हूँ वो वही है लास्ट डे वाला। Last day simple, minimum risk, और आपने जबरदस्त तरीके से अब आपका ये मैसेज हो गया उन लोगों के लिए जिनको नहीं मिला, और जिन लोगों को मिल गया अब उनकी चिंता होगी क्या करें, बेचें, वो क्या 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 कहते हैं लिस्टिंग डेट के दिन प्रॉफिट बुक करें। तो भाई जब आपको यहाँ पे पता है कि जब आप अप्लाई कर रहे हो ना कि आपने क्यों अप्लाई किया है, लिस्टिंग गेन के लिए क्या है, तो भाई अगर लिस्टिंग गेन के लिए किया है ना तो भेज दो। और अगर आप आपके मन में ये डाउट होता है नहीं यार ये ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, मुझे रखना है और फिर भी बेचना भी है, तो भाई जो आपके दिल कह रहा है ना अंदर से उसकी सुनो। अगर आपको ऐसा लगता है नहीं मुझे रखना भी है, मुझे कुछ बेचना भी है, तो भाई आधा बेच दो आधा रख लो। तो यहाँ पे कॉम्प्लिकेट मत करो अपनी डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस को, कॉम्प्लिकेट मत करो। बिल्कुल आर या पार की लड़ाई आपके अंदर से आएगा नहीं भाई अच्छा जा रहा है, अच्छा जा रहा है, इसके फंडामेंटल्स अच्छे, जैसे आपने देखा कोई पूरा लॉस ही लॉस आपको देखने को मिल रहा है, नहीं यार मैं बेच देता हूँ तो बेचो। आपको लग रहा है कि हाँ पिछले IPO ने अच्छा परफॉर्म किया, आधा रखना आधा रखना, वो डिसाइड करो तो, लेकिन क्लियर कट होना चाहिए, ऐसे इनडिसीजन में नहीं रहो। कई बार ऐसा होता है ना कि लिस्टिंग डेट के दिन जंप किया, आपने कहा यार नहीं मैं रखता हूँ, अंदर से मन है कि नहीं रखता हूँ तो मैं बेचूँ, क्या करूँ, ऐसी पड़े है उस वो चीज़ें। अगर आप कैमकॉन के देखो कि किस तरीके से नीचे गिर गया, वो नीचे गिर गया नहीं गिरा, और बहुत से लोग फिर मलाल करते हैं कि भाई मैंने बेचा नहीं, प्रॉफिट बुक नहीं किया, तो भाई वहीं पे आधा बेच दो यार, खत्म करो चीज़ों को, आधा बेच दो आधा रखो। तो अपनी डिसीजन मेकिंग को क्लियर आपको करना है। और फिलहाल ये बातें तो बहुत हो गई है, छः मिनट निकल गए बातें करते करते, तो लेकिन भाई हम बात कर रहे थे भाई 75% के गेन की, तो आप देखिए ग्रे मार्केट प्रीमियम, सीधे आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम के ऊपर लेके जाता हूं। बर्गर किंग पैंतालीस रुपए का ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना है, आप सीधे सीधे हिसाब लगाओ, साठ रुपए का IPO था, पैंतालीस रुपए का प्रीमियम मतलब कि IPO खुलने वाला है 105 पे, मतलब आपको मिला साठ पे और 105 पे आप, मतलब ये ग्रे मार्केट प्रीमियम है। अगर मैं बात करूं इससे ऊपर ही जाता है, इससे 10-15% ऊपर ही जाएगा, और लास्ट डे की क्लोजिंग तक अगर अच्छी चीजें रही तो ये डबल ही मान के चलो। तो आपको यार साठ रुपए से साठ रुपए का गेन, तो इस तरीके से मार्केट की कंडीशन अच्छी रही तो ये सीधे सीधे मान के चलिए एक सौ बस से बीस से एक सौ पच्चीस के आसपास भी खुल सकता है, कोई दो राय वाली बात नहीं है। पिछले IPO के डाटा को आप देख लीजिए, मार्केट कंडीशन अच्छी रही तो यहाँ पे, और यहाँ पे अगर प्रॉफिट बुकिंग हैवी देखने को मिली तो फिर नीचे भी आएगा। कई लोग क्या करते हैं, लिस्टिंग डेट के दिन काफ़ी हलचल रहती है तो कई जैसी गिरता है खरीद लेते हैं सिचुएशन देख के, फिर वहाँ पे प्रॉफिट बुक करते हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कि भाई अगर आपको इंट्राडे में जाना है तो भाई नॉर्मल स्टॉक्स में जाइए, यहाँ पे क्यों इसका ना कोई चार्ट है टेक्निकल का आप खरीद रहे हो। हाँ अगर आपको आगे के लिए खरीदना है तो आपका लिस्टिंग डेट वाला दिन अच्छा रहता है कि हाँ आपको दिख रहा है कि करेक्शन आ गई है, थोड़ा खरीद लो वहाँ पे उन लेवल्स पे, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, तो वो दो चीज़ें डिफरेंट हो जाती है। अब अब फोर्टी मान लीजिए 45 का ही मान लेते हैं हम यहाँ पे लिस्टिंग जंप हुआ, तो 45 बाई आप 60 कर लीजिए सीधे सीधे, 15 into three, fifteen into four, three by four आपका हो गया। हाँ भाई थ्री बाई फोर कितना, 75% के आसपास का गेन है नहीं जंप, बढ़िया बढ़िया है नहीं जंप। कितने मिनट लगे आपको, दो से पाँच मिनट लगे होंगे अप्लाई करने में, और बाकी सरदर्दी नहीं लेनी। तो सोचिए अब आपको ये मजेदार। और IPO की लिस्टिंग डेट, बाकी सब छोड़िए, लिस्टिंग डेट की लिस्टिंग डेट की बात करते हैं। लिस्टिंग डेट कब की है, फोर्टीन्थ दिसंबर की, ये रहा फोर्टीन्थ दिसंबर, यानी कि मंडे को लिस्टिंग है, ज़्यादा दूर नहीं है, मंडे को लिस्टिंग है, तो आपके शेयर्स अकाउंट में आ जाएंगे। नहीं दिख रहा होगा तो आप दिख जाएगा, मंडे की सुबह सुबह आपको ये डिटेल दिख जाएगी। और भाई खुशी मनाओ, कॉन्ग्रेचुलेशंस जिनको मिल चुका है, जिनको नहीं मिला उनके लिए मैं कहूँगा छो-, दिल छोटा करने वाली बात नहीं है। IPO साल में पाँच सात आते रहते हैं, बस आपको एक चीज़ याद रखनी है, वन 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 एक DEMAT account और अपनी तैयारी कर रहे हैं। फैमिली मेंबर्स के नाम पे DEMAT account जरूर ओपन कर लें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं। क्यों? क्योंकि पैन कार्ड यूनिक होता है। मैं आपको बार बार कहता हूँ कि पैन कार्ड यूनिक होता है, उस पैन कार्ड से आप एक एक करें, दो करें, तीन करें, अप्लाई करें तो कोई, मैं कहूँगा यहाँ पे आपका यूनिक नंबर जाता है तो उससे सब कुछ एक ही माना जाएगा। तो इसीलिए अपने family member, mother, father, brother, sister, cousin, जिनके नाम पे भी आप DEMAT account का ओपन कर लीजिए। और आजकल तो फ्री में DEMAT account ओपन होते हैं, तो सीधे सीधे आपके लिए फ़ायदा होता है। और साल में पाँच सात ऐसे IPO आ ही जाते हैं जो पैसा डबल कर देते हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया अभी, राउट मोबाइल आपने देखा, अभी तीन चार पाँच महीने के ही IPO है। आपने कैमकॉन स्पेशलिटी केमिकल, कैम्स देखा, मझगन डॉक देखा, रोजरी बायोटेक देखा और अभी आप बर्गर किंग को देख रहे हो। तो ये, ये आप सीधे सीधे आपके सामने एग्जाम्पल है। तो क्यों IPO छोड़ने क्यों है? दिल मत लगाइए कि इमोशनली अटैच मत होइए, तो IPO छोड़ने का भी नहीं बनता, अप्लाई करके छोड़ दो। ये आपको मैंने बर्गर किंग की पूरे के पूरे डिटेल यहाँ पे बताया और रेगुलर बेसिस में हम आपको IPO के बारे में एंड टू एंड कवरेज जरूर करते हैं ताकि आपको बिल्कुल लिस्टिंग डेट के दिन तक आपका फायदा यहाँ पे सुनिश्चित हो जाए। तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और thank you, thank you for watching the video.